तो हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में IRFC SHARE के बारे में बात करेंगे। जो शेयर के प्राइस है यहाँ पे वो थर्टी फोर रुपये पॉइंट नाइन्टी पैसे है और इस शेयर में आज हमें जो है ज़ीरो पॉइंट फोर्टीन परसेंट तक के रिटर्न्स देखने को मिले हैं। आगे हम इस शेयर के सिक्स मंथ के रिटर्न्स की बात करते हैं तो यहाँ पे सिक्स मंथ में शेयर ने हमें thirty nine point zero four percent तक के रिटर्न्स दिए हैं। साथ ही अगर हम मैक्स में ऑल टाइम की यहाँ पे बात करते हैं तो ऑल टाइम में हम देख सकते हैं कि जो शेयर है उससे हमें यहाँ पे forty point seventy three percent तक के रिटर्न्स देखने को मिले हैं। आगे हम इस शेयर के जो है डिलीवरी और वॉल्यूम की भी बात करेंगे कि इस शेयर में वैसे हमें कितने यहाँ पे ट्रेड होने को शेयर दिखे हैं। उससे पहले हम इस शेयर के थोड़े बहुत प्रीवियस रिटर्न्स को देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि थ्री ईयर और फाइव ईयर में तो जो शेयर है उससे हमें बिल्कुल भी कुछ रिटर्न्स देखने को नहीं मिले थे, लेकिन यहाँ पे टू ईयर से लेकर वन वीक तक जो शेयर है उससे हमें सिर्फ पॉजिटिव ही रिटर्न्स देखने को मिले हैं। यानी कि शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से तो इस शेयर के आपको जो है बिल्कुल भी रिटर्न्स देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन अगर आप इस शेयर को यहाँ पे लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से होल्ड करके रखते हैं तो लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से इस शेयर के आपको रिटर्न्स देखने को मिल जाएंगे। और जो शेयर है वो यहाँ पे तो अपने रेजिस्टेंस लेवल के पास है, लेकिन इस शेयर में यहाँ पे जो है अप्स एंड डाउन्स हमें कभी-कभार देखने को मिल जाते हैं। तो वैसे अगर आप इस शेयर को यहाँ पे होल्ड करके रखना चाहे तो आप इस शेयर को यहाँ पे होल्ड करके अपना प्रॉफिट कमा सकते हैं, वरना शॉर्ट टर्म के लिए भी ये शेयर अच्छा है, लेकिन इतने बेनिफिट्स आपको इस शेयर के शॉर्ट टर्म में देखने को नहीं मिलेंगे।